पिछली वीडियो में हमने डिसकस किया था कि Amazon और नार्मल आफ्लाइन मार्कीट के अंदर कौन-कौन से बिजनेस मार्डल होते हैं मैं छोटा साथ को रिवाइज कर दो बी तू बी बिजनेस तू बिजनेस B2C Business to Consumer, C2C Consumer to Consumer, C2P Consumer to Business आज की वीडियो में हमने दो चीज़ें डिसकस करनी है नमबर वन हमने ये डिसकस करना है कि मार्कीट प्लेस की ट्रे 여러분ेक लेने के बाद आप किस तरिँचे से अपनी अपनी प्रेंग करते हैं या हमेर प्लेस मोर मार्कीट प्लेस के तरो और नमबर सेकिंड हमने डिसकस करना है कि Amazon या Noon इसके ओपर कौन-कौन से business models है जिसके ओपर हम या आप पर क्लाइंट काम कर रहे होते हैं अब जहां तक बात है अर्णिंग के हवाले से उसमें सबसे पहले आप अर्णिंग करते हैं skills gain करने के बाद अब विर्चुल असिस्टेंट आप उसकी services दे रहे होते हैं विर्चुल असिस्टेंट इस सिमिलार अगर आप यहां पे किसी भी super market या hyper market की example लें वहां पे different किसम के staff available होते हैं वहां पे आपको supervisor भी मिलते हैं assistant manager भी मिलते हैं और आपको manager भी मिलते हैं जो के उस complete store को देख रहे होते हैं store की की भी अगर उनके पास होती है तो online store की की हमारे पास आपका user ID पासफ़ाट हो जाता है तो वह offline market के अंदर जो एक manager एक store को maintain कर रहे हैं वही manager जब हम online की बात करते हैं तो वह virtual assistant कराता है कि आप किसी के store को manage कर रहे हैं उसकी pricing देख रहे हैं उसकी listing देख रहे हैं customer को response कर रहे हैं buying कर रहे हैं pricing up down कर रहे हैं inventory को check कर रहे हैं means there are lot of things जिन को हमने आने वाले videos में discuss करना है यह सब कुछ आप देख रहे हो के हैं आप virtual assistant कराते है virtual assistant this is number one source of income number second अगर आप अपना business कर रहे हैं आप अपना business means के यह हमारे पास एक physical type of business होता है कि जिसमें product को जो है वो आप उसको buy करते हैं इसके हमारे पास different किसम की methods होते हैं जिन को next step में discuss करता हूँ और उसके बाद आप आपना business कर रहे होते हैं और उसके फिरूब आप अपनी income को generate कर रहे होते हैं this is so simple means that whether you need to do as a virtual assistant और या अगर आप अपना काम भी करना चाहें तो आप अपना business भी उसके उपर कर सकते हैं अब यहां पर एक चीज़ मैं थोड़ी सी और एड़ करता हूँ जो आपके market place से मुतालिक है कि जो आपका market place का business है उसमे लास के chances ना होने के बराबर होते हैं उसमे multiple factors हैं ना होने के बराबर उसमें कंडिशन यह है कि मेक शूर के आपने product, market और market place चूज करने में आपने सही फैसला की है प्रोड़क आप अची लिए market place आप ठीक चूज करें उसमें आपको किसी किसम के लास नहीं होता उसकी में आपको चोटी सी आपको लाजिक के दूँ कि देखें offline market के अंदर जो आपको लास होता है उसमें जब आपकी sale कहने या income कहने वो कम हो जाए और आपके fix expenses जो है इंक्रीज कर जाए कुछ चर्स के तक आप उसको sustain कर सकते हैं but for a longer time period you can't sustain that इसके लिए अगर हम online business के example लेते हैं तो online business के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता आपके fix expenses ना होने के बराहर होते हैं offline market के अंदर आपको आपका store है आपका office है आपकी shop है जो कुछ है आपने उसका rent pay करना है online market के अंदर ऐसा कुछ नहीं है apart of some specific market places and specific locations like amazon वो आपसे monthly $40 चार्ज कर रहा होता है उसके बाद आपने staff की salaries देनी है online के अंदर ऐसा नहीं है अगर आप अपना store फुद manage कर रहे हैं तो आपको किसी को salary देने की ज़रूद नहीं है offline के अंदर आपके fixed expenses होते हैं आपके बिजली के बिल होते हैं gas का bill है, telephone का bill है online market के अंदर ये expenses भी बिलकुल नहीं होते आपको किसी को bill pay करने की ज़रूद नहीं है आपको staff की salary देने की ज़रूद नहीं है उसके इलावा जो एक सबसे बड़ी reason offline के अंदर जो आपका business flop होता है वो ये भी है कि जब आप credit पे या उधार पे चीज़ें देते हैं और उसकी recovery आपको नहीं होती तो उसकी वएसे भी आपको बहुत आस होता है online business के सबसे बड़ी पुपसूरती ये भी है कि यहां पे आपके पास net cash का का काम होता है even कि customer ये customer जो product buy कर रहोता है तो पहले उसको pay करता है in case अगर वो उसको card के तुरू payment कर रहे हैं तो पहले pay करेंगे after that their production needs to be processed और उसके पाद अगर cash and delivery के option है तब भी product उनके पास जाएगी वो cash pay करेंगे उसके पाद वो delivery लेंगे और किसी भी market place के साथ आप जब काम कर रहे होते हैं तो वो seven days, ten days अगर आप Facebook के साथ काम कर रहे हैं USA के अंदर after seven days वो amount transfer कर देते हैं अगर आप noon के साथ काम कर रहे हैं after every Thursday उनकी cut-off date होती है और उसके बाद Monday वो पैसे आप account में transfer हो जाते हैं means for you no need to hire an accountant also Everything is systematic उनकी reports वो भी सारी है आपके पास खुत-बखुद e-mail के आरी होती है और आप उसको generate भी कर सकते हैं उसके बाद हमारे पास Amazon है Amazon after every 15 days पैसे आप account में transfer कर देता है normally it took two to three working days उससे पहले वेकर आप withdraw कर माना चाहें आप उसके request डाल सकते हैं जो specific amount है वो again working days का process जो है वो complete करने के बाद आप account में आ जाती है तो यह एक सबसे बड़ी खुबसूरती है online के business के के इसके अंदर किसी किसम का कोई credit नहीं होता उसके लावा there are multiple reasons आपका जो offline का business है उसमें चोरी भी हो सकती है आग भी लग सकती है इस तरह के different किसम के incidents हो सकते है मगर जो आपका online का business है उसमें इस तरह के incidents नहीं होते अगर in case किसी जगह पे हो भी जहाए जहां पे आपका start पड़ा हुआ है तो वो चीज़ें आपकी insured होती है उसके इलावा आपका online का business 24-7 का है कोई भी customer जो है उसको किसी भी वक्त बैठके वो आपकी shop से buying कर सकता है उसके बाद online shopping के अंदर पूरा world open होता है offline के अंदर एक specific location के अंदर आप business कर रहे होते है specific location के customer ये clients ही आपके पास आ रहे होते है मगर online के अंदर ऐसा नहीं होता उसके इलावा main चीज़ यह है जो आपके पास online profit margin होता है this is really a good profit margin in case अगर आप private label कर रहे है अपना brand अपनी कोई business launch कर रहे है जिसको हम इसी video के next part में आपको बताने वाला हूँ तो अगर आप उसको कर रहे है तो आप sourcing जो आपकी है वो बहुत कम पैसे से आप sourcing कर रहे होते है sourcing इन product को आप purchase कर रहे होते है वो चाहिए आप अपने supplier से करें या फिर आप अलीबाबा के दिरू करें तो वो कुछ business techniques होती है कि जिसके दिरू आप उसकी lending cost आफाइंड कर रहे होते हैं उसके बाद उसको sale करेंगे तो आपको profit कितना होगा उसके आपका return on investment कितना आएगा यह different किसम की चीज़ें होती है मगर उसके आपका profit margin बहुत अच्छा होता इन केस अगर किसी वजह से आपको feel हो कि आपकी product की selling है वो slow हो गई है तो आप उसके different किसम का discount भी लगा सकते है उसके आप promotion poor लगा सकते है जिसके through आप उसकी price को adjust करके आप उसकी sale को increase कर सकते है तो there are multiple factors which determine के online business के अंदर आपको loss ना होने के बराबर होता है अच्छा उसके बाद अब हम चलते हैं दूसरे portion की तरफ इसी video के के आप online के अंदर आपके पास business model को उन से होते है देखें हमने इस video series के अंदर दो market places को discuss करना है एक हमने amazon को discuss करना है दूसरा हमने noon को discuss करना है noon गल्फ की बहुत बड़ी market है और noon के client भी market के अंदर अगर आपके पास noon's के account manage करने का experience है तो as a virtual assistant noon के clients आपको गल्फ market में बहुत तेजी से मिलते है as compared to amazon के तो हम इन दोनों चीज़ें को discuss करेंगे 70% of the things, 70% of the procedure will remain same तो यही वज़ा है कि मैं कहीं पे amazon का लाउज यूज करना हूँ और उसके बाद मैं कहीं पे noon का लाउज में यूज करना हूँ क्योंकि जो चीज़ें हम discuss करने है वो दोनों marketing places के उपर same है आपने listing करनी होती है आपने store open करना है उसका procedure है उसके बाद different किसम की business models आपके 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 पास दोनों marketplaces के उपर same होते हैं second portion में business model हमारे पास phone call से होते हैं यह भी understand करना जरूरी है next video में जब हम जाएंगे अपनी screen regarding की तरह और practically जब हम Amazon को start करेंगे तो उससे पहले अगर आप तीन videos लेख लेंगे तो आगे आने वाली videos में चीज़ों को understand करना आपके लिए बहुत ही आसान रहेगा अब पहला हमारा business model है उसके अंदर उसको हम कहते हैं private label जिसको हम PL भी कहते हैं private label भी कहते हैं और उसको हम अपना brand भी कहते हैं private label का मतलब यह होता है कोई भी ऐसी product वैसे तो Amazon पे आप कोई भी ऐसी product ढूंडना भोत ही मुश्किल है कि जो पहले से sale ना हो रही हो सिर्फ एक चीज ऐसी होती है कि जो आप किसी भी category में जाके आप उसको new listing करके आप save कर सकते हैं वह होती है private label कि किसी भी product के उपर आपका अपना नाम लिखा होता है वह आपकी private label के लाती है यह हमारे पास एक business concept हो गया online के अंदर अब most लोग जो है जिन लोगों ने long term गयों पर business करना होता है private label में आपको return gradually आता है immediately start नहीं होता क्योंकि उसमें आपने product को अपने store को आपने establish करना होता है उसके बाद आपने product को rating में reviews में अच्छा लेंके आना होता है so that is the reason step by step आपका private label का business जो है वो grow करता है मगर एक sustainable और सबसे long lasting जो है वो आपका private label ही होता है इसमें आप किसी भी product को किसी भी specific category के अंदर जिसको हम आने वीडियो में discuss करें कि कौन सी product होनी चाहिए कौन सी category होनी चाहिए उसके अंदर आप अपना branding उस पर लिखवा के आप उसको जब बेचना स्टार्ट करते हैं तो यह चीज़ आप रिकलाती है private label दूसरा और यह concept हमारे पास दोनों market places के उपर है इवन के तीनों को ले ले ले, आप दराज को भी ले ले ले, Amazon को भी ले ले ले, Noon को भी ले ले, यह concept हमारे पास तीनों market places के उपर है दूसरा हमारे पास खिलाता है FBA, Fulfill by Amazon यह FBN, Fulfill by Noon इसका मतलब यह होता है कि आप दूसरों की product जो है, वो इसको आप sale out कर रहे होते हैं अब let's suppose मैं आपको दूँ एक mobile phone है, अगर इस mobile phone के उपर, मैं अपनी manufacturing करवा के अपना logo लगवा के कोई भी मैं इसको नाम दे के मैं इसको जब बेशना शुरू करूँगा, यह हमारे पास private label के लाएगा अब यह already phone market के अंदर भीक रहा है, इसके आथवराज distributor बैठे हुए है अगर मैं इसी product को लेके हमारे पास कुछ इसके requirements होती है कि आपको brand approval sometime लेनी होती है, sometime नहीं लेनी होती वो next step है उसको जब हम उस stage पे पहुंचेंगे, उसको हम discuss करेंगे अगर इसी को लेके मैं इसको बेचना शुरू कर दूँ, जो already लोग सेदर इसको बेच रहे हैं, बीस बेच रहे हों, तीस बेच रहे हों, चालिस बेच रहे हों यह हमारे पास कराता है FBA या FBN के दूसरों की product को sale out करना अब इसके साथ हमारे पास FB, MB है एक चीज जिसको हम कहते है Fulfill by merchant और एक हमारे पास है FBP जिसको हम कहते है Fulfill by partner यह अलैता से हमारे पास की business model नहीं है, यह इसी का हिस्सा है, the simple is that कि अगर इसी product को आप Amazon के warehouse में भेच के इसको बेचेंगे, यह आपके पास कहलाता है FBA, Fulfill by Amazon मतलब के product आपकी है, store आपका है, आपने product Amazon के warehouse में बेची, वो खुद उसको pick pack deliver करेंगे अडर आएगा, उसको उठाएंगे अपने warehouse से, उसको pack करेंगे और उसके बाद पर उसको deliver करेंगे, यह आपके पास कहलाता है FBA, अगर इस similar product, मैं अगर अपने office में, अपने warehouse में रखके, मैं इसको खुद से बेच रहा हूँ, तो यह हमारे पास कहलाता है FBM, means कि यह हमारे ship करनी होती है, and the same is applicable for noon also, यह बारे पास होगया दूसरा method, तीसरा method जो हम कर रहे होते हैं, वह हम कर रहे होते हैं, drop shipping का, drop shipping की मैं आपको, दो line के मैं आपको definition दे लेता हूँ, drop shipping के बारे में बहुत सी confusion है, दों के जहमों में, और no doubt के Amazon drop shipping की इस तरीके से इजाज़त नहीं जिस तरीके से different किसम के sellers drop shipping कर रहे होते हैं, Amazon इतना कहता है, कि आपने drop shipping कर नहीं है, but make sure the buyer must knows about seller's information, drop shipping के यह सिंगल line information definition है, मैं इसको आपको समझाते हूँ, इसका मतलब गया, buyer must knows about seller's information, इसका मतलब यह है, Amazon आपसे यह कहता है, कि आपको डूबी पोड़ाट अपनी बेच र make sure कि उस product के ऊपर आपकी details होनी चाहिए, seller, उसकी contact details, etc. मगर आप जब किसी दूसरे चैनल के तरूप, वही बाय करके आप customer तक पहुचाएंगे, तो definitely आपका नाम नहीं होगा, वह उस seller का नाम होगा, जो product बेच रहा होगा, अब यह हमारे मस्के लाते है, direct drop shipping, कि आपके प पार्टी के तरूप, उस product को place करके वह चीज़, straight way आपने customer तक पहुचा दी, Amazon आपको इसकी इजाज़त नहीं देता है, उसकी reason यह है, कि जब वह customer, जब वह seller उस product को customer तक देजेगा, तो उसके उपर उसकी personal details होगी, उसकी information होगी, और seller का name, वह different होगा, और definitely उसकी packing है, व होती है, means that product आपके पास available नहीं है, आपने उसको list कर दिया, that's fine, Amazon को इस चीज़ से कोई घरज नहीं है, कि वह product आपने कहां से ली है, कितने के ली है, कहां से आपने source की है, Amazon is simply saying, make sure कि जो product आपने list की हुई है, जब आपके पास order है, within specific time period, जो time आपने delivery का दिया होगा, उस time period के अंदर, same product customer तक deliver होनी चाहिए, अब interact drop shipping में क्या होता है, कि एक product आप लिस्ट करते हैं, मगर physical वह आपके पास store में or stock में available नहीं है, तो वह product order आने के बाद सबसे पहले आपने पास नहीं है, in case अगर आप आपका office, आपका warehouse में available है, then in this case, this is so simple, और in some cases, आप 3PL की service पे use कर दे होते हैं, 3PL हम जिसको third party logistic करते हैं, कि आप आडर आएगा, वो 3PL के तरू आप third person तक deliver करवाएंगे, वह बहां से packing चेंज करेंगे, और Amazon या noon की packing में डाल के customer को deliver कर देंगे, इसके इदावा भी हमारे पास different किसम के methods, direct shipping के, drop shipping के, वह हम discuss करेंगे, जब हम अपने उस topic अप्रोच करेंगे, उसके पास चोते नमबर पे हमारे पास आजाता है, online arbitrage जिसको कहते हैं, इसमें और FDA के अंदर की बहुत ज्यादा फर्क नहीं है, FDA के अंदर भी आप दूसरों की product आप बेच रहे होते हैं, और online arbitrage में भी आप दूसरों की product आप बेच रहे होते हैं, FDA के अंदर आपको उस brand की या उस specific product की आपको approval लेनी पड़ती है, और online arbitrage के अंदर आपको उसके approval नहीं लेनी पड़ती है, ये mainly हमारे पास चार business के concept आजाते हैं, उसके इलावा हमारे पास बहुत सी चीज़ें आजाती हैं वैसे, मगर mostly virtual assistant services नहीं दे रहे होते हैं, आप Amazon क through अपनी book भी publish कर सकते हैं, आप Amazon पर जाके अपनी digital चीज़ें उसको भी sell out कर सकते हैं, differently के हैं उसके हमारे पास, अब इसमें एक दो चीज़ें जो याद रखने वाली हैं, वो ये हैं, कि जितने भी आपके पास business models हैं, उसमें आपके पास private label, FBA, FBM, उसके लावा graph shipping, उसके ये सारे model के लिए किसी अलएदा अलएदा store की जरूरत नहीं है, आप एक ही store के उपर इन तमाम model को apply कर सकते हैं, आप private label भी एक ही store के उपर product अपनी list कर सकते हैं, दूसरों की product लेके वो भी उसी store के उपर आप लिस्ट कर सकते हैं, उसी product को आप अपने पास रखके भी house में भी बेज के बहां से भी आप उसको sale out कर सकते हैं, इसमें सिर्फ एक फरकता है कि in case अगर आप used item बेजना चाहरे हैं तो उसके लिए आपको अलेंदा से store create करना होता है, और वो Amazon या noon की आपको special approval ने नहीं पढ़ती है, उसके बाद आपको store create करते हैं, बट जो आपका new store हैं जिसके उपर आप new product sale out करने हैं, उसके उपर आप used item नहीं बेच सकते हैं, और जो आप used item का store आपका होगा, वो specifically आपका designated होगा कि यहाँ पे आपने used item ही sale out करने हैं, वहाँ पे आप अपने new item की listing नहीं कर सकते हैं, यहाँ से एक और concept हमारे पास clear हो गया, आगर आप Amazon आप आप नून के उपर आप used item sale out करने हैं, आप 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 अलेक्ट्रोनिस की चीज़ें होती हैं, तो आप उनके store creation का method है, वह थोड़ा सा हमारे पास different हो जाता है, तो यह उमीद है कि इस video के अंदर आपको Amazon के, नून के, या Market Place के, आप दरास के उपर काम करना चाहें तो दरास के उपर भी हमारे पास सेव पैटरन यूज़ हो रहे होते हैं, इसके concept आपको clear हो गे होंगे, इसमें किसी किसम का आपका question है, तो definitely you need to ask in the comment section, going forward हमें काम करेंगे कि एक वड़सा group हम generate करने के लिए जा रहे हैं, जिसमें हमारे regular students जो के इस course के तरू, market place को, business को understand कर साथ के साथ उसके notes बना लिया करें, उसमें जो important चीज़े हैं, जैसे हमने वीडियो number one में जैसे हमने discuss किया कि इस course के हमारे पास कितने phases होंगे, और यह हमारे पास एक like a profession, यह हमारे पास एक profession आप इसको लेके चलें, हमारे पास बिल्कुल ऐस students available हैं, जिनों ने आच से चा किया था और अलहमदोलिल्ला आज वो हजारों में लाखों में अपनी earning कर रहे हैं, तो इस course को आप as a professional लेके चलें, उसके लिए मेरी suggestion है, rest this up to you, के वीडियो एक तो sequence से आप सारी देखें, वीडियो number one is most important, उसमें इसका complete mechanism है, कि हमने market place हमने इसको start करना है, पिर वो course हमार management और business development के अंदर, और उसके बाद budget complete हो जाएगा, फिर हमें रिटेल की तरफ एंट्स हो आए, तो उसको देखें, उसके बाद जैसे जैसे वीडियो आती जा रही हैं, तो make sure कि आप अपने पास उसके notes लिखते हैं, लिखें, lecture number one, lecture number two, lecture number three, उसमें अगर हमने business model आपके बता साथ ही रहेगी, आप जो के step by step जब हम इन चीजों को आगे बढ़ते जाएंगे तो पिछली चीज़ें जो हम इसके साथ साथ रपीट करते जाएंगे, आज के लिए इतना ही, next video will be also most important, और उसको next video के अंदर हम discuss करेंगे, जो product listing का landing page होता है, उसमें हमारे पास कौन कौन सी चीज़ें आती हैं, वह हम यू कह सकते हैं कि basically the next video के अंदर हम एक Amazon की जो understanding है, उसकी summary को discuss करेंगे, जिसके अंदर अगर आपने उसको understand कर लिया, जिसके अगर आपने उसको understand कर लिया, तो मेरे को पुरी कोशिच ही है, कि मैं इस तरीके से इस course को और आप लोगों को लेके च लिया, जिसके जिसके एलग दोज़ें कर लियाँ कर लिया उसके आपने तोदो सह जो और आपने आपने और आपने जिसके एल रहटर कि को खंषिए。 झाल